Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों आज हम लोग यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज यहाँ पे हम लोग isostasy जो हमारी Geomorphology की एक टॉपिक है उस पे एक हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, तो isostasy पे एक क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे, explain the concept of isostasy with an example. ये हमारा जो क्वेश्चन है यूपीपीएससी, UPPSC 2021 के geography ऑप्शनल पेपर वन में पूछा गया था। तो हिंदी में यहाँ पे है भू संतुलन की संकल्पना की व्याख्या उदाहरण सहित कीजिए। तो दोस्तों हमारी सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि isostasy जो कॉन्सेप्ट है वो क्यों आया, क्यों ज़रूरत पड़ी हमारी isostasy या भू संतुलन की संकल्पना को लाने के लिए। फिर आप इसके बारे में आप लिख सकते हैं कि हमारी isostasy की कॉन्सेप्ट क्या है। इस पे हमारी दो मेजर जो हमारी, जो थियरी दिए गए हैं, एक हमारी एयरी का और प्राट का, तो दोनों थियरी को आप यहाँ मिला के isostasy के कॉन्सेप्ट को आप यहाँ पे समझा सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप बताइए कि isostasy हमारी कॉन्सेप्ट क्यों आई, क्यों ज़रूरत पड़ी हमारी isostasy कॉन्सेप्ट लाने के लिए। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि हमारी अर्थ है, अर्थ में कितनी लेयर हैं, आपने पढ़ा होगा जनरली तीन लेयर हैं, हमारी क्रस्ट और मेंटल और तीसरी हमारी जो है कोर। ठीक है, तो वैसे हमारी तीन लेयर होती है, लेकिन यहाँ पे समझने के लिए आप बोल सकते हो चार लेयर है। आप जो मेंटल है, मेंटल को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। ठीक है, अपर मेंटल और लोअर मेंटल। अपर मेंटल में हमारी आती है एस्थेनोस्फीयर। ठीक है, एस्थेनोस्फीयर हमारी क्या है, सेमी लिक्विड फॉर्म में है और इसी पे हमारी जो क्रस्ट है वो हमारी क्या करती है, तैर, तैरती रहती है। तो आपने सुना होगा कि सियाल जो है सीमा पर तैरती रहती है। तो हमारी जो एस्थेनोस्फीयर है उसकी जो डेंसिटी है ज़्यादा है, सेमी लिक्विड फॉर्म में है और सारी जो प्लेट की मूवमेंट होती है वहीं से हमारी एनर्जी आती है और हमारी मूवमेंट होती है। इसके अलावा वॉल्केनिक की जो सोर्स भी है वो भी हमारी एस्थेनोस्फीयर ही है। ठीक है, तो यहाँ पे आ, आपको पता होगा कि जो हमारी क्रस्ट है एस्थेनोस्फीयर पे तैर रही है। ठीक है, तो अब यहाँ पे तैर रही है हमारी, और क्रस्ट में आप देख सकते हो क्रस्ट में बहुत सारे लैंडफॉर्म भी हैं, कहीं पे हमारी बहुत ही ऊंची माउंटेन्स रेंज भी हैं जैसे हमारी हिमालय हो गई, और कहीं पे हमारी डिप्रेशन भी है और गर्त भी हैं जैसे हमारी मरीना ट्रेंच हो गए। तो इतनी सारी डाइवर्सिटी जो हमारी क्रस्ट पे है, लैंडफॉर्म पे है, वो कैसे स्टेबल है। और साथ ही साथ हमको पता है कि अर्थ हमारी रोटेट भी कर रही है, रिवॉल्व भी कर रही है। तो इस रोटेशन, इस रिवोल्यूशन को होते हुए भी हमारी जो क्रस्ट पे डिफरेंट लैंडफॉर्म हैं, कोई ऊंचे हैं, कोई गर्त में है, तो इन सब के चलते हमारी क्रस्ट एस्थेनोस्फीयर पे कैसे मैकेनिकल स्टेबिलिटी इस्टेब्लिश किए गए हैं, ये हमारी क्वेश्चन था।
ठीक है, एक बार और हम लोग रिपीट करते हैं कि isostasy कॉन्सेप्ट लाने की क्या ज़रूरत पड़ी। यहाँ पे प्रश्न था कि हमारी जो क्रस्ट है वो हमारी एस्थेनोस्फीयर पे तैर रही है, ठीक है, और क्रस्ट में डिफरेंट हमारी लैंडफॉर्म हैं, कोई बहुत ही ऊंचे हैं, कोई हमारे नीचे हैं। तो ये जो लैंडफॉर्म्स हैं क्रस्ट, ये अपने आप में कैसे स्टेबल रखता है, ठीक है। ये हमारी जो डिफरेंट माउंटेन्स है वो गिर गिर क्यों जाते क्यों नहीं जाते हैं जब हमारी अर्थ रोटेट करती है या रिवॉल्व करती है या ऐसे भी, ठीक है। तो मैकेनिकल जो स्टेबिलिटी है बिटवीन the crust और अपर मेंटल, इसके बीच की जो थियरी है, कॉन्सेप्ट है, डाउट है, उसको समझाने के लिए isostasy की कॉन्सेप्ट लाया गया था, भू संतुलन की संकल्पना की गई थी, ठीक है। तो यहाँ पे आ, जैसे कि बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग देखे थे कि आ, अभी हम लोग देखे कि एस्थेनोस्फीयर पे हमारी क्रस्ट हमारी तैर रही है, तो कोई भी जैसे वाटर बॉडीज होती है, वाटर बॉडीज पे कोई भी हमारी जो पदार्थ होते हैं वो हमारी तैरते हैं, तो इस पे जनरली दो फोर्स हमारी अप्लाई होती है। कौन कौन सी? एक होती है बायोन्ट फोर्स या उत्प्लावन बल, दूसरी हमारी होती है ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। उत्प्लावन बल या बायोन्ट जो हमारी फोर्स होती है वो क्या करती है, अपवर्ड लगती है। जैसे मान लो आप पानी में आ, एक लकड़ी के टुकड़े आप डाल रहे हो, तो अपवर्ड इसको ऊपर तैरने के लिए जो बल लगाती है वो हमारी बायोन्ट फोर्स होती है, उत्प्लावन बल होती है। और ग्रेविटी क्या होती है, जो हमारी ये पदार्थ होती है इस पे जो बाहर से जो हमारी ग्रेविटी उत्पन्न होती है नीचे इस डुबोने का काम करती है, वो हमारी ग्रेविटेशनल फोर्स होती है। इन दोनों फोर्स का नेट रिजल्ट होती है कि हमारी आ, कि जो हमारी आ, जो पदार्थ होंगी वो तैरेंगी या हमारी सिंक होंगी, ठीक है। तो इसी दो फोर्स को समझाने के लिए हमारे यहाँ पे isostasy की कॉन्सेप्ट लाया गया था कि क्रस्ट की जो ग्रेविटी है वो हमारी एस्थेनोस्फीयर में कितनी लग रही है ग्रेविटेशनल फोर्स, और जो एस्थेनोस्फीयर की जो बायोन्ट फोर्स है, उत्प्लावन बल है, वो क्रस्ट को कैसे हमारी स्टेबल रखी है। इसके अलावा क्रस्ट में भी डिफरेंट सब जगह एक समान हमारी ग्रेविटेशनल फोर्स भी नहीं है, ना ही हमारी उत्प्लावन बल है। तो इन जो असमान हमारी जो ग्रेविटी है क्रस्ट पे, वो हमारी कैसे स्टेबल रख रही है, मैकेनिकल स्टेबिलिटी कैसे मेंटेन की है, इसी कॉन्सेप्ट को isostasy हमारा समझाता है, ठीक है। तो I hope यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि हमारी isostasy कॉन्सेप्ट क्यों ला गया है। अब हम लोग मेन जो हमारी यहाँ पे isostasy कॉन्सेप्ट है उसको हम समझते हैं। तो isostasy की सबसे पहले जो टर्म्स हैं, वर्ड है, वो हमारी कौन यूज़ किया था? ये हमारी अमेरिकन जियोलॉजिस्ट जो डटन थे, 1889 में ये टर्म्स को यूज़ किए थे। और टर्म का जनरल मीनिंग होती है बैलेंस ऑफ लैंड, ठीक है, यानी कि भू संतुलन या बैलेंस ऑफ लैंड, इसका जनरल हमारी मीनिंग होती है isostasy का।
और यही isostasy उन्होंने यूज़ किया था कि जो हमारी जो हमारी अर्थ क्रस्ट की जो टेंडेंसी है इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के लिए जो ग्रेविटेशनल फोर्स और बायोन्सी जो फोर्स है उसके बीच में। ये इसके लिए हमारी isostasy का कॉन्सेप्ट लाया गया था। और इसी कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमें दो थियरी वैसे तो बहुत सारे जो स्कॉलर हैं, जियोग्राफर हैं, अपने अपने थियरी दिए हैं, लेकिन इन दो थियरी एरी और प्रट की जो हमारी थियरी है उसको समझने से हमारी isostasy कॉन्सेप्ट हमारी क्लियर हो जाएँगी। तो पहला एरी का कॉन्सेप्ट समझते हैं, ठीक है। तो एरी क्या यूज किया था? Airy generally simple terms use किए थे, जैसे हमारे यहाँ पे फ्लोटेशन आप जो हमारी थियरी है उसके बेसिस पे, ठीक है। फ्लोटेशन थियरी क्या है कि मान लो किसी भी वाटर बॉडीज में किसी पदार्थ यदि फ्लोट करेगा तो उसके लिए जो बल लगते हैं, ठीक है, तो क्या होते हैं, मान लो जो हमारी वाटर है उस पर बड़ी आप लकड़ी के टुकड़े आप डालते हो, ठीक है, तो बड़ा यदि भार ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा होगा तो बड़ी लकड़ी के टुकड़े होंगे तो उसकी जो पानी के नीचे का जो एरिया होगा वो भी बड़ा होगा, ठीक है। और छोटे लकड़ी के टुकड़े होंगे तो पानी के एरिया के नीचे का जो भार होगा वो भी हमारी छोटी होगी, ठीक है। तो इसी कॉन्सेप्ट को उन्होंने यूज़ किया था एरी ने। उन्होंने बोला कि जो हमारी क्रस्ट है, क्रस्ट पे डिफरेंट हमारे लैंड फॉर्म्स हैं, जैसे माउंटेन्स होंगे, प्लेट्यू हो गए, प्लेन्स हो गए, या ओशियन का हमारी क्रस्ट हो गया। तो इन सारे की जो डेंसिटी है उनको उन्होंने समान माना। एरी ने क्या माना कि डेंसिटी माउंटेन्स, प्लेट्यू, प्लेन और ओशियन क्रस्ट सबकी डेंसिटी लगभग में हमारी समान है। और जो जिस पोर्शन की क्रस्ट की जो ऊपर आप देख रहे हो ज़्यादा उठी हुई है उसके रूट भी हमारे नीचे होंगे, क्योंकि हमें इक्विलिब्रियम हमारी मेंटेन करनी है, ठीक है। जैसे यहाँ पे मान लो माउंटेन्स है, माउंटेन्स की ऊंचाई ज़्यादा है तो जो एस्थेनोस्फीयर या नीचे के जो रूट होंगे वो भी हमारे यहाँ पे ज़्यादा होंगे। और प्लेटियो की यदि ऊंचाई कम है तो हमारी नीचे इनकी रूट जो होगी वो भी हमारी कम होंगी। तो एक तरह से इक्विलिब्रियम हमारे मेंटेन करने के लिए जो रूट का कॉन्सेप्ट लाया था वो हमारे यहाँ पे डिफरेंसेस होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे फ्लोटेशन लॉ यहाँ पे अप्लाई किया हुआ था एरी ने। लेकिन इस कॉन्सेप्ट में हमारी खामियां क्या देखने को मिली, जैसे मान लो हमारे हिमालय है, हिमालय की ऊंचाई कितनी है, आठ हज़ार आठ सौ इक्यासी, ठीक है, यही है I think C level से। तो इतनी ऊंचाई को मेंटेन करने के लिए, यानी इसकी जो रूट देखा जाएगा, इस ऊंचाई को इक्विलिब्रियम मेंटेन करने के लिए रूट जो निकाला गया, ठीक है, डिफरेंट स्कॉलर द्वारा, उन्होंने बोला कि इसकी रूट यदि होंगी तो 80 से 100 किलोमीटर के आसपास ग्राउंड से नीचे हमारी रूट होनी चाहिए, ठीक है। और इतनी रूट आप देखोगे 80 से 100 किलोमीटर नीचे आप देखोगे तो एस्थेनोस्फीयर आ, कि नीचे पहुँच जाएगा और वहाँ पे डेंसिटी और प्रेशर के चलते हमारी क्या होंगी, इतनी रूट हमारी एग्जिस्ट नहीं करेंगी, इतनी नीचे की रूट एग्जिस्ट नहीं करेगी सॉलिड फॉर्म में, क्योंकि यहाँ तक पहुँचते पहुँचते हमारी जो मटेरियल होती है वो हमारी सेमी लिक्विड फॉर्म में हो जाती है, तो रूट एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। इसका मतलब एरी की जो कॉन्सेप्ट है उसमें कुछ ना कुछ खामियाँ हैं। हमारी माउंटेन्स की बहुत ज़्यादा रूट भी पॉसिबल नहीं है, प्लेट्यू की रूट पॉसिबल नहीं है इतनी ज़्यादा, ठीक है। तो इसकी खामियों को दूर करने के लिए हमारी जो दूसरे स्कॉलर हमारी प्राट हैं, ठीक है, प्राट ने अपनी अलग कॉन्सेप्ट लाया। उन्होंने क्या बोला कि जो माउंटेन्स की डेंसिटी होती है वो प्लेट्यू की डेंसिटी या ओशियन की जो क्रस्ट की डेंसिटी है वो सबकी समान नहीं होती है। जिसकी ऊंचाई ज़्यादा होती है, जिस लैंडफॉर्म की ऊंचाई ज़्यादा होती है वो हमारी लाइटर मटेरियल से बने होते हैं। जैसे मान लो आप जनरल लाइफ में आप भी देखोगे तो बड़े जो बिल्डिंग्स होते हैं वो बहुत ही हैवी मटेरियल से नहीं बनाए जाते हैं, ठीक है। उसके इंटीरियर भी होती है, वहाँ पे एल्युमिनियम का यूज़ किया जाता है, बहुत लाइटर मटेरियल का यूज़ किया जाता है हैवी बिल्डिंग्स को, क्योंकि इसके लिए इक्विलिब्रियम यहाँ पे स्टेबिलिटी इनकी लानी होती है। तो वैसे ही हमारे जो माउंटेन्स होते हैं वो हमारी लाइटर मटेरियल्स बने होते हैं, ठीक है। जैसे हिमालय हमारी सेडिमेंट्री रॉक से बना हुआ है, एल्युमिनियम है सिलिकॉन से बना हुआ है, ठीक है। तो माउंटेन जो हमारी है उनकी डेंसिटी सबसे कम होती है, प्लेटियो की डेंसिटी उससे ज़्यादा होती है, प्लेन की डेंसिटी उससे भी ज़्यादा होती है और ओशियन क्रस्ट की डेंसिटी उससे ज़्यादा होती है। तो इसका मतलब है यहाँ पे डेंसिटी डिफरेंसेस है और डेंसिटी डिफरेंसेस चलते हमारी इक्विलिब्रियम हमारी यहाँ पे मेंटेन होती है। और जो हमारे रूट है, रूट हमारे यहाँ पे आ, हमारी सबकी एक समान होंगी। यहाँ पे लाइन ऑफ कंपनसेशन का यहाँ पे उन्होंने ध्यान रखा, ठीक है। तो लाइन ऑफ कंपनसेशन क्या है? लाइन ऑफ कंपनसेशन एक सिमिलर लाइन यहाँ पे रूट सबका सेम होगा। इसको मेंटेन करने के लिए हमारे जो मटेरियल की जो कंस्टिट्यूशन होंगे, कंस्टिट्यूएंट होंगे, वो हमारे यहाँ पे चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो डेंसिटी हमारे डिफरेंसेस होंगे और जितने बड़े माउंटेन्स होंगे उसकी डेंसिटी उतनी ही कम होगी। तो इस तरह से हमारी जो क्रस्ट की डिफरेंट जो लैंडफॉर्म है वो हमारी इक्विलिब्रियम स्टेट में हमारी होंगे। तो यही हमारी isostasy का कॉन्सेप्ट है, ठीक है। एक बार और यहाँ पे समराइज करते हैं। isostasy का कॉन्सेप्ट हमें क्या समझाता है कि क्रस्ट में जो डिफरेंट लैंडफॉर्म है या क्रस्ट की डिफरेंट जो हमारी पोजीशन है वो हमारी आ, जो सीमा पे या एस्थेनोस्फीयर जो तैर रही है वो कैसे तैर रही है, मैकेनिकल स्टेबिलिटी कैसे इस्टेब्लिश हुई है, इस कॉन्सेप्ट को हमारी isostasy हमारी समझाता है। और इसके लिए हमारी दो थियरी एरी और प्राट का दिया हुआ है। एरी हमारे बोलता है कि जो डिफरेंट लैंडफॉर्म्स हैं या डिफरेंट जो हमारी लैंडस्केप हैं, जैसे माउंटेन्स हो गए, प्लेट्यू हो गए, प्लेन हो गए, इन सब की डेंसिटी हमारी सेम होती है और इन सेम डेंसिटी के चलते जिसकी जिस लैंडफॉर्म की ऊंचाई ज़्यादा होंगी उसके रूट भी ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमारी इक्विलिब्रियम हमारी स्टेब्लिश होती है क्रस्ट की एस्थेनोस्फीयर पे।
लेकिन प्राट हमारे क्या बोलते हैं कि जो डिफरेंट लैंडफॉर्म होते हैं या डिफरेंट जो हमारी लैंड का जो हमारी पोर्शन है उसकी डेंसिटी सबकी एक समान नहीं होती है, ठीक है। जो ऊंचे लैंडफॉर्म है उसकी डेंसिटी हमारी कम होती है, इसलिए यहाँ पे लाइन ऑफ कंपनसेशन का थ्योरी पे आधारित सबकी जो रूट होगी हमारी सेम होंगी और डिफरेंट डेंसिटी से बने होंगे। इस तरह से हमारी मैकेनिकल स्टेबिलिटी हमारी इस्टेब्लिश होंगी हमारी प्राट का कॉन्सेप्ट। तो हमारी isostasy का कॉन्सेप्ट में आप इस तरह से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी पॉइंट यदि आप यहाँ पे देना चाहते हैं, एडिशन या डिलीशन या कोई भी सजेशन देना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर उसको शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.